नमस्कार, INBCN के दर्शकों का हम स्वागत करते हैं एक विशेष पेशकश के साथ में। आज हमारे बीच मौजूद है साक्षी महाराज जी, जिनका मैं इस INBCN के स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। nagpur में भी आपका स्वागत करता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
गुरु जी, आज की जो भारत की स्थिति है, पूरे देश की जो स्थिति या पूरे विश्व की स्थिति है, जो corona से हम लोग जूझ रहे हैं, आप कैसे समीक्षा करते हैं इसकी स्थिति की?
आपके चैनल के माध्यम से मैं भारत सरकार का और देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का हृदय से धन्यवाद करूँगा
जी।
कि जैसे इसकी भनक लगी तो सरकार ने जितने भी आवश्यक कदम होते हैं वो उठाए, तत्काल लॉकडाउन कर दिया,
जी।
आलोचनाओं को सहन करना पड़ा।
जी।
और लॉकडाउन तो लॉकडाउन होता है कि बताया नहीं और कैसे कर दिया। अब लॉकडाउन करके सारी जितनी आवश्यकताएँ थी उनकी पूर्ति कर ली। सारे विश्व की जो स्थिति है बहुत ही भयानक स्थिति है, उसमें चिंताजनक स्थिति है।
जी। एक चिंताजनक स्थिति बनी।
उसमें हम भारत को फिर भी भारत में उसे गनीमत समझते हैं, अच्छा समझते हैं कि यहाँ की सरकार ने ठीक व्यवस्था कर ली। मैं science and technology standing committee में हूँ।
जी।
अ, मुझे लगता है कि हम लोग दिसंबर तक वैक्सीन लाने वाले हैं।
जी। इस पर काम भी चालू हो चुका है, युद्ध स्तर पर इस पर काम।
हाँ, काम भी चालू है और बहुत ज़ोर शोर से काम चालू है और सारे देश में अब ये भारतवर्ष एक ऐसा देश है जो सारे विश्व के स्वास्थ्य की चिंता करता है।
जी जी। जी।
हम विश्व के कल्याण की भावना रखने वाले लोग हैं। मोदी जी ने विश्व के स्वास्थ्य की चिंता की तो एक दिन को योग के रूप में सारे विश्व को समर्पित किया और विश्व ने मान लिया।
जी।
आतंकवाद के खिलाफ में मोदी जी ने अगर आवाज़ उठाई तो विश्व ने उसे स्वीकार कर लिया, इस्लामिक कंट्रीज ने भी स्वीकार कर लिया।
जी।
तो जिस भारत का विश्व में कम महत्व था, आज वो भारत
एक अलग ऊंचाई पर पहुँच।
बहुत ऊंचाई पर पहुँच गया है और इसका श्रेय अकेले नरेंद्र भाई मोदी को जाता है।
जी।
अमेरिका जैसे लोगों के साथ साथ चलना या उनके उनसे भी आगे चलना, और मोदी जो प्रस्ताव रखते हैं राष्ट्र हित में, देश हित में, विश्व हित में, विश्व की कल्याण भावना को रखते हुए विश्व के नेता स्वीकार कर लेते हैं। तो मुझे लगता है कि जब सभी राष्ट्राध्यक्ष आपस में सौहार्द बना करके, कुछ अपवाद को छोड़ के समन्वय बना करके चल रहे हैं तो विश्व के लिए अच्छी बात है।
एक अच्छी तरह से समन्वय अगर हम करें। जी।
जो लोग भूले भटके हैं देर सबेर वो भी रास्ते पर आ जाएँगे।
जी, आने वाले समय भी उनको कुछ सिखा के जाएगा।
हाँ, निश्चित रूप से।
गुरु जी, आप आध्यात्मिक राजनीतिज्ञ हैं और आने वाली पीढ़ी अध्यात्म की ओर थोड़ा सा उनका रुझान कम दिखता है, आप उनको कैसे मार्गदर्शन करेंगे?
देखिए, अध्यात्म मेरा जीवन है।
जी।
राजनीति में एक्सीडेंटली हूँ या दुर्भाग्य से हूँ, मुझे पता नहीं राजनीति में क्यों आ गया।
जी।
मैंने तो नौ वर्ष की उम्र में संन्यास लिया था और राजनीति के लिए नहीं लिया था, तो आध्यात्म मेरा जीवन है।
जी।
और ये जो corona है,
जी।
इसने भी लोगों को सिखाने का काम किया है।
जी।
ठोकर आदमी को सिखाने के लिए आती है और मूर्ख को गिराने के लिए आती है। तो विश्व में इतनी बड़ी जो आपदा आई है, ये कुछ सिखाने के लिए आई है
बिल्कुल, बहुत कुछ सिखा के भी गई।
और इससे लोगों ने सीखा भी है, लोग संभले भी हैं। मुझे लगता है आध्यात्म ही जीवन है। ईश्वर सृष्टि का रचयिता है, पालन करता है, संहार करता है। corona जैसी महामारी या अन्य आपदाओं से उसके अलावा कोई दूसरा बचा नहीं सकता। आप एक अच्छा चैनल चलाते हैं और अच्छी तरह जानते होंगे, डॉक्टर जब किसी का इलाज करता है, परिवार के लोग गिड़गिड़ाते हैं, आग्रह करते हैं कि डॉक्टर साहब जरा ध्यान रखना, तो डॉक्टर साहब कहेंगे कि वो दवा तो हम अच्छी देंगे लेकिन ठीक तो ऊपर वाला ही करेगा।
जी, बहुत बहुत जी। और मतलब दवा के साथ में दुआओं का भी आपको,
हाँ हाँ बोलो, ठीक तो ऊपर वाला ही करेगा। तो मतलब उन व्यक्ति, उनका भी ईश्वर के प्रति जो आस्था है, अब वो तो इतने पढ़े लिखे डॉक्टर हैं, दवा दे रहे हैं, लेकिन फिर भी ऊपर वाले से गुहार लगा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आदमी जो आध्यात्म से दूर चला जा रहा है, वो गुरुवाणी में कहते हैं परमेश्वर से भूलिया व्यापन सभी रोग।
खास कर कर युवा पीढ़ी के मैं बात,
आप परमेश्वर को भूलेंगे तभी रोग आएंगे। हम लोग हिंदी में कहते हैं परमात्मा तुझे याद है तो तू आबाद है और भूल गया तो, तो हम नहीं कहेंगे उस बात को, लेकिन याद रखो तो आबाद रहो।
क्या बात,
तो काहे को हम उसे याद नहीं रखें। तो जैसे जैसे व्यक्ति आध्यात्म जीवन से दूर जाएगा वैसे ही आपदाओं में घिरेगा। तो ये दुर्भाग्य है कि हम पाश्चात्य सभ्यता की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं और आध्यात्मिकता से दूर होते चले जा रहे हैं। ये स्वयं के लिए, देश के लिए दुर्भाग्य है।
आने वाला भारत आप कैसा देखते हैं?
आने वाला भारत विश्व का गुरु। आ, एक दिन था कि सुई भी विदेश से आती थी, हम कहीं नहीं थे, और आज भारत कहाँ से कहाँ पहुँच गया, परमाणु का हमने परीक्षण कर लिया।
जी।
तो मुझे लगता है कि भारत विश्व का मार्गदर्शन करेगा और उसका मुख्य केंद्र अयोध्या होगा।
<laughs> जी, बहुत सही बात कही आपने। और एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि चूँकि आप आध्यात्मिक है, नौ बरस से आप आध्यात्मिक की ओर जुड़े, आपके दृष्टिकोण से संत की परिभाषा क्या करते हैं?
संत की परिभाषा जो शास्त्रों में है,
जी। और आज के परिप्रेक्ष्य में वो कितनी उपयोगी है?
पुराणों में है, धर्मशास्त्रों में है, परिभाषा तो वही है, मैं परिभाषा को बदल नहीं सकता।
जी। जी।
गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में कहा है कि संत हृदय नवनीत समाना, संत का हृदय माखन की तरह कोमल होता है।
बिल्कुल।
लेकिन साथ में कह दिया, कहा कविन पर कहे नहीं जाना। ये कवियों ने कहा तो उदाहरण ठीक नहीं है, क्योंकि निज परताप द्रवय नवनीता नवनीत मक्खन तो तब द्रवीभूत होता है जब उसके नीचे अग्नि जलाई जाती है, और पर दुख द्रव्य सो संत पुनीता।
अग्नि जलाई जाती है
लेकिन दूसरे का दुख को देख के जो द्रवित हो जाए वो संत होते हैं। तो परोपकाराय शताम भूता, संत की सही परिभाषा यही है कि दूसरे के दुख को अपना दुख समझे, दूसरे के कष्ट को अपना कष्ट समझे और संसार को सुख शांति बांटने का, आनंद बांटने का प्रयास करे। किसी को दुखी देखना नहीं चाहिए। ये भारतीय संस्कृति भी है। हम अकेले हिंदुस्तान में हैं, सारे विश्व, सॉरी हिंदुस्तान में नहीं, सारे विश्व में इकलौते हम हैं जो कहते हैं सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग् भवेत्।
विश्व में।
हम अकेले हैं जो अपने मंच से कहते हैं विश्व का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो। कोई मजहब भी नहीं कहता, कोई सांप्रदायिक व्यक्ति नहीं कहता। कर हिंदुस्तान का भारतीय दर्शन और यहाँ का यह दर्शन है, हमारे वेद शास्त्र हैं, यहाँ के ऋषि हैं, यहाँ के संत हैं जो विश्व की कल्याण की भावना को लेकर के चलते हैं।
आप गुरुजी nagpur आए हैं और nagpur की जनता भी आपको बहुत चाहती है, क्या संदेश देंगे आप चलते चलते हमारे दर्शकों को?
धर्माचार्य होने के नाते
जी
ईश्वर के प्रति आस्था, अध्यात्म पथ का पथिक होना, क्योंकि व्यक्ति संसार में जब आता है तो अकेला आता है, जाता है तब भी अकेला जाता है, मुट्ठी बांध के आता है, हाथ पसारे जाता है।
बिल्कुल सही।
तो वही पूंजी हमारे साथ जाने वाली अध्यात्म वाली, ये तो मैं धर्माचार्य होने के नाते कहूँगा। और वैश्विक महामारी corona का संक्रमण काल चल रहा है, ऐसे में मैं nagpur ही नहीं पूरी महाराष्ट्र देश की जनता से आग्रह करना चाहूँगा, दो गज की दूरी बहुत ज़रूरी। शासन प्रशासन सरकार जो निर्देश देती है उस निर्देश का पालन करना चाहिए ताकि भारत जीते और corona हारे।
सर, आ, आज साक्षी महाराज जी nagpur आए हैं, आ, क्या, आ, आ, उनका स्वागत आपने कैसे किया और क्या वजह थी गुरु जी के आने की?
जी। वैसा तो वो मेरे पारिवारिक सदस्य है, हम सभी लोगों के पारिवारिक सदस्य हैं, परंतु जब उनका, उनका हमको हुक्म होता है कि मैं nagpur आ रहा हूँ तो हम लोगों में बहुत ही हर्ष का वातावरण निर्माण होता है।
जी। जी।
और बाकी भी जो हमारे मित्र मंडली है सब लोग उत्सुक हो जाते हैं कि चलो आज एक महान पुरुष के हमको दर्शन होंगे और हम भी कोशिश करते हैं कि सभी हमारे चाहने वालों को महाराज जी के दर्शन और हम मिला सके उनको। जैसे कि BCN ग्रुप के तरफ से वो मेरे भाई है सिराज भाई, उन्होंने भी मुझे बोला कि एक दो मिनट के लिए मेरे स्टूडियो लेके आइए।
जी,
तो मैंने उनका भी बात सुना और हमारे एक लाल सिंह ठाकुर जी है, उनके यहाँ भी उनको जाना है, तो ये रूट पे था, तो मैंने बोला चलो प्रोग्राम दोनों भी समान हो जाएंगे। और मैं तो पता नहीं उनकी चाहत और हमारी चाहत उनके प्रति बोल ये बोल के नहीं बता सकता बस।
जी, तो आप आस्था, आस्था है अपनी और वो, वो आपके भाव ही बहुत कुछ कह गए हैं। बिल्कुल सही बात कही गुरुजी आपने। एक तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे स्टूडियो में पधारे। जब ऐसी बात कोई, अ, हमारे गुरु करते हैं और हमें बताते हैं कि साइंस के साथ में, दवाओं के साथ में, भगवान में, दुआओं में आस्था भी रखनी चाहिए, तब जाकर दवा और दुआ साथ में असर करती हैं। Corona महामारी से भी देश जूझ रहा है और इससे भी हम निजात पा रहेंगे। ऐसी ही मुलाकातों के साथ में हम आपके साथ में हाजिर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, अ, गुरुजी आपका।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं लगी।